फ्रेंड्स, मैं Sushma Kohad, welcome to my channel knitting lesson. Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही सुंदर और बहुत ही आसान डिज़ाइन लेकर आई हूँ। आज मैं आपको डिज़ाइन बनाना सिखाऊँगी कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। फ्रेंड्स, इस डिज़ाइन को आप gent sweater, ladies sweater, cardigan, jacket, girls top और kurti, इन सभी प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकती हैं। इन सभी प्रोजेक्ट पर ये डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगता है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको चार के मल्टीपल फंदे लेकर तीन फंदे एक्स्ट्रा लेने होंगे, तो ये डिज़ाइन आपके प्रोजेक्ट पर इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। चार के मल्टीपल देखिए, चार फंदे गिन लीजिए, फिर से चार, फिर से चार, इस तरह से करते हुए लास्ट में आपके तीन फंदे होने चाहिए। ये डिजाइन सीधी साइड से शुरू होता है और दस सिलाइयों में कंप्लीट हो जाता है। बॉर्डर के बाद अगर किसी प्रोजेक्ट के लिए फंदे बढ़ाने हों तो आप उसमें उल्टी साइड से फंदे बढ़ा लीजिए, सीधी साइड से डिजाइन शुरू हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं कि डिजाइन कैसे बनाया गया है। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर लिए हैं मैंने 19 फंदे, चार चौक सोलह और तीन फंदे एक्स्ट्रा। फंदे डालने के बाद एक सिलाई सीधी साइड से और एक सिलाई उल्टी साइड से उल्टी बनाई हुई है। डिजाइन की ये पहली सिलाई है, तो आप ध्यान दीजिए, पहला फंदा उतारिए या बनाइए, ये आपकी अपनी मर्जी है। पहला फंदा उल्टा बनाने के बाद धागा पीछे कर लीजिए। अब यहाँ से ये डिजाइन शुरू हो जाएगा। तो ये देखिए, एक और ये दो फंदे सीधे, अब एक और ये दो, आगे की साइड से सिलाई डाल के और दो फंदे का एक कर दीजिए। धागा अपनी तरफ ले आइए और ये जो हमने तीन फंदे ऐसे बनाए हैं, ऐसे ही हमने फिर से इस डिजाइन को रिपीट करना है। धागा अपनी तरफ रहे और दो फंदे सीधे, देखिए एक और ये दो, एक और ये दो, आगे की साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का आप एक कर दीजिए। ये देखिए यहाँ पर जो हमने दो का एक किया वो जाली से फंदा बढ़ गया। फिर से धागा अपनी तरफ ले आइए और इस डिजाइन को रिपीट कीजिए। ये देखिए एक और ये दो फंदे सीधे, एक और ये दो, आगे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक कर दीजिए। जो फंदा यहाँ पर कम किया वो जाली से यहाँ बढ़ गया। फिर से धागा अपनी तरफ ले आइए और दो फंदे सीधे बनाइए, एक और ये दो। ये देखिए जो फंदा यहाँ पर कम किया वो जाली से यहाँ बढ़ गया है। आगे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक कर दीजिए। अब फिर से धागा अपनी तरफ ले आइए। जितने भी फंदे हों इस डिजाइन को इसी तरह से रिपीट करते जाइए। लास्ट में आपके दो फंदे बचे हैं, धागा अपनी तरफ करके एक फंदा आप सीधा बना दीजिए और धागा अपनी तरफ करके लास्ट के फंदे को आप उल्टा बनाइए। दोनों साइड पर एक एक फंदा उल्टा बुनने से जो ये किनारी मुड़ जाती है वो मुड़ती नहीं है, तो आप दोनों साइड एक एक फंदा उल्टा बना लीजिए। अब आ जाइए इसकी दूसरी सिलाई और उल्टी साइड पर। उल्टी साइड की सिलाई इस डिजाइन में सारी उल्टी बनेंगी, तो धागा अपनी तरफ कीजिए और इस सिलाई को उल्टा बनाते हुए कंप्लीट कर दीजिए। दो सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। अब आ जाइए इसकी तीसरी सिलाई और सीधी साइड पर। तीसरी सिलाई को आप फिर से ध्यान से देख लीजिए। पहला फंदा इसका उल्टा, धागा पीछे कीजिए, ये देखिए, ये जो दो फंदे सीधे हैं, इनमें से अब आप एक बनाइए। अब ये और ये आगे की साइड से सिलाई डाल के इन दो फंदे का आप एक कर दीजिए। धागा अपनी तरफ़ ले आइए, देखिए, एक ये जाली वाला और एक ये। धागा अपनी तरफ़ करके दो फंदे आप सीधे बनाइए। देखिए, एक और ये दो। जो फंदा यहाँ पर कम किया वो जाली से बढ़ गया। अब एक और ये दो। आगे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक कर दीजिए। फिर धागा अपनी तरफ़ ले आइए और दो फंदे सीधे बनाइए। एक और ये दो। अब ये और ये। आगे की साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का एक कर दीजिए। फिर धागा अपनी तरफ़ और दो फंदे सीधे। एक और ये दो। एक और ये दो। आगे से सिलाई डाल के दो फंदे का आप एक कर दीजिए। फिर धागा अपनी तरफ़ कीजिए और दो फंदे सीधे बनाइए। एक और ये दो। और धागा अपनी तरफ़ करके लास्ट के फंदे को आप उल्टा बुन लीजिए। तीन सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। चौथी सिलाई उल्टी साइड से आप इसकी पूरी उल्टी उल्टी बना दीजिए। चार सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। अब आ जाइए इसकी पांचवी सिलाई और सीधी साइड पर। पांचवी सिलाई को देखिए, पहला फंदा इसका उल्टा। धागा पीछे कीजिए और ये देखिए, ये और ये आगे की साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का आप एक कर दीजिए। फिर धागा अपनी तरफ़ कीजिए और दो फंदे सीधे बनाइए। एक और ये दो। आप देख सकते हैं जो फंदा यहाँ पर कम किया वो जाली से बढ़ गया। अब एक और ये दो, इन दोनों को आगे की साइड से ऐसे लीजिए और दो का एक कर दीजिए। फिर से धागा अपनी तरफ़ ले आइए और दो फंदे सीधे बनाइए। एक और ये दो। अब इन दो फंदे को आगे से ऐसे लीजिए और दो का एक कर दीजिए। धागा अपनी तरफ़ और दो फंदे सीधे, एक और ये दो। आगे से सिलाई डाल के दो फंदे का एक कीजिए, धागा अपनी तरफ़ और ये देखिए, एक, दो और ये तीन फंदे सीधे बनाने के बाद धागा अपनी तरफ़ कीजिए और लास्ट का फंदा उल्टा। पाँच सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं, छठी सिलाई उल्टी साइड से आप इसकी पूरी उल्टी उल्टी बनाकर कंप्लीट कर दीजिए। छह सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं, अब आ जाइए इसकी सातवीं सिलाई और सीधी साइड पर। सातवीं सिलाई को आप ध्यान से देखिए, पहला फंदा इसका उल्टा बनाइए। अब धागा पीछे कीजिए और ये देखिए, एक और ये दो, ये दो फंदे आप सीधे बना लीजिए। धागा अपनी तरफ़ ले आइए, इस फंदे को पलट के आप सीधा कर दीजिए। धागा अपनी तरफ़ रहे और पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक कर दीजिए। ये देखिए, यहाँ पर हमने फंदा कम किया तो जाली से फंदा बढ़ गया। अब दो फंदे आप सीधे बनाइए, एक और ये दो। फिर धागा अपनी तरफ़ ले आइए और इस फंदे को पलट के आप सीधा कीजिए। धागा अपनी तरफ़ रहे, पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का एक कर दीजिए। यहाँ पर जो कम किया, जाली से फंदा बढ़ गया। फिर दो फंदे सीधे, एक और ये दो। फिर से धागा अपनी तरफ़ कीजिए, इस फंदे को पलट के आप सीधा कर दीजिए। पीछे की साइड से सिलाई डाल के धागा अपनी तरफ़ है और दो का एक कर दीजिए। फिर दो फंदे सीधे बनाइए, एक और ये दो। धागा अपनी तरफ़, इस फंदे को पलट के सीधा कीजिए। पीछे की साइड से सिलाई डाल के धागा अपनी तरफ़ है और दो का एक कर दीजिए। अब ये एक फंदा सीधा और धागा अपनी तरफ़ करके लास्ट का फंदा उल्टा। सात सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। आठवीं सिलाई उल्टी साइड से आप इसकी पूरी उल्टी उल्टी बना दीजिए। आठ सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। अब आजिए इसकी नौवीं सिलाई और सीधी साइड पर। नौवीं सिलाई को देखिए, पहला फंदा इसका उल्टा बना लीजिए, धागा अपनी तरफ़ कीजिए। अब ये देखिए, एक, दो और ये तीन। तीन फंदे सीधे बनाने के बाद धागा अपनी तरफ़ ले आइए। इस फंदे को पलट के आप सीधा कर दीजिए और पीछे की साइड से सिलाई डाल के धागा अपनी तरफ़ है और दो फंदे का अब आप एक फंदा कर दीजिए। तो देखिए जो फंदा हमने यहाँ पर कम किया वो जाली से बढ़ गया। अब देखिए एक और ये दो, ये दो फंदे सीधे बनाने के बाद धागा अपनी तरफ़ ले आइए। इस फंदे को पलट के आप सीधा कीजिए, धागा अपनी तरफ़ है, पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक कर दीजिए। अब फिर से आप दो फंदे सीधे बनाइए, एक और ये दो। धागा अपनी तरफ़ कीजिए, इस फंदे को पलट के सीधा कर दीजिए, पीछे से सिलाई डाल के दो का एक कीजिए। दो का एक करने के बाद अब दो फंदे आप सीधे बनाइए, एक और ये दो। अब धागा अपनी तरफ़ ले आइए, इस फंदे को पलट के आप सीधा कीजिए, पीछे की साइड से सिलाई डाल के आप दो का एक कर दीजिए। तो देखिए जो फंदा यहाँ कम किया वो जाली से बढ़ गया है। धागा अपनी तरफ़ करके लास्ट के फंदे को आप उल्टा बना दीजिए। नौ सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। दसवीं सिलाई उल्टी साइड से आप इसकी पूरी उल्टी उल्टी बनाकर कंप्लीट कर दीजिए। इस तरह से फ्रेंड दस सिलाइयों में ये डिजाइन ओवर हो जाता है। इन्हीं दस दस सिलाइयों को आगे आगे रिपीट करते जाना है। एक बार मैं आपको इसकी फिर से स्टार्टिंग बता देती हूँ ताकि आगे आपको कोई प्रॉब्लम ना आए। तो नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग है, पहली सिलाई है, आप ध्यान से दीजिए कि आप कैसे इसको शुरू करेंगे। देखिए पहला फंदा आप उल्टा बना लीजिए, धागा पीछे कीजिए और दो फंदे आप सीधे बनाइए, जैसे यहाँ पर बनाए, एक और ये दो। अब देखिए एक और ये दो, इनको आप पहले इस तरह से थोड़ा सा लूज कीजिए, आगे की साइड से सिलाई डाल के आप दो फंदे का एक कर दीजिए। धागे को अपनी तरफ ले आइए और फिर से इसे रिपीट कीजिए। ये देखिए दो फंदे सीधे, एक और ये दो। अब एक और ये दो, इन दोनों को थोड़ा सा ऐसे लूज कीजिए। आगे की साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का आप एक कर दीजिए। फिर धागा अपनी तरफ़ कीजिए और दो फंदे सीधे बनाइए, एक और ये दो, एक और ये दो। इनको ऐसे लूज कर लीजिए। आगे से सिलाई डाल के दो का एक कीजिए, धागा अपनी तरफ़ और दो फंदे सीधे, एक और ये दो। अब देखिए ये और ये, इन दोनों को ऐसे लीजिए, आगे से सिलाई डाल के दो का एक कर दीजिए, धागा अपनी तरफ़, ये एक फंदा सीधा और लास्ट का फंदा उल्टा, उल्टी सिलाई इसकी फिर से उल्टी। ये इसकी नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग हो गई है। जब आप बार बार इन्हीं दस दस सिलाइयों को रिपीट करेंगे तो ये देखिए आपका ये इस तरह से सुंदर सा डिजाइन बनता चला जाएगा। फ्रेंड्स, अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.